I wanted to be here by my side, my tropical love.
प्लेविन कैप्सूल एक आहार पूरक है जिसे पुरुष यौन वृद्धि के लिए एक प्राकृतिक उपचार के रूप में विपणन किया जाता है। इसमें विभिन्न जड़ी बूटियों और अर्क का संयोजन होता है जो कामेच्छा बढ़ाने, सहनशक्ति और धीरज बढ़ाने और समग्र यौन प्रदर्शन में सुधार करने का दावा करता है। प्लेविन कैप्सूल का उपयोग करते समय उपयोग, कार्य, प्रभाव, दुष्प्रभाव और सावधानियों के बारे में कुछ जानकारी यहाँ दी गई है। प्लेविन कैप्सूल के उपयोग पुरुष यौन प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए, कामेच्छा और सेक्स ड्राइव बढ़ाने के लिए, यौन गतिविधि के दौरान सहनशक्ति और धीरज में सुधार करने के लिए। प्लेविन कैप्सूल कैसे काम करता है? प्लेविन कैप्सूल में प्राकृतिक जड़ी बूटियों और अर्क का मिश्रण होता है जो पुरुष यौन क्रिया को बेहतर बनाने के लिए मिलकर काम करते हैं। कुछ प्रमुख सामग्रियों में अश्वगंधा, शिलाजीत, सफेद मूसली और गोखरू शामिल हैं। माना जाता है कि ये तत्व लिंग में रक्त के प्रवाह को बढ़ाते हैं, Testosterone के स्तर को बढ़ाते हैं और यौन इच्छा और उत्तेजना में सुधार करते हैं। प्लेविन कैप्सूल के प्रभाव, कामेच्छा और सेक्स ड्राइव में वृद्धि, बेहतर यौन सहनशक्ति और सहनशक्ति, बढ़ी हुई यौन खुशी और संतुष्टि। प्लेविन कैप्सूल के दुष्प्रभाव, निर्देशानुसार लेने पर प्लेविन कैप्सूल को आमतौर पर सुरक्षित और अच्छी तरह से सहन करने वाला माना जाता है। हालांकि कुछ उपयोगकर्ताओं को सिरदर्द, चक्कर आना, जी मचलना या पेट खराब होने जैसे हल्के दुष्प्रभाव का अनुभव हो सकता है। दुर्लभ मामलों में अधिक गंभीर दुष्प्रभाव जैसे एलर्जी प्रतिक्रियाएं या रक्तचाप में परिवर्तन हो सकते हैं। प्लेविन कैप्सूल का उपयोग कैसे करें? प्लेविन कैप्सूल निर्माता या स्वास्थ्य सेवा प्रदाता द्वारा निर्देशित के रूप में लिया जाना चाहिए। आमतौर पर यौन क्रिया से एक माइनस दो घंटे पहले एक या दो कैप्सूल पानी या दूध के साथ लेना चाहिए। अनुशंसित खुराक का पालन करना और अधिकतम दैनिक सीमा से अधिक नहीं होना महत्वपूर्ण है। प्लेविन कैप्सूल का उपयोग करते समय ध्यान रखने योग्य बातें। अनुशंसित खुराक से अधिक न करें। यदि आपको कोई अंतर्निहित चिकित्सा स्थिति है या आप अन्य दवाएं ले रहे हैं तो प्लेविन कैप्सूल लेने से पहले स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से परामर्श करें। यदि आप किसी गंभीर दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं तो उत्पाद का उपयोग तुरंत बंद कर दें और चिकित्सा सहायता लें। बच्चों की पहुंच से दूर रखें। सीधे धूप से दूर ठंडी, सूखी जगह पर स्टोर करें। ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि प्लेविन कैप्सूल FDA द्वारा अनुमोदित नहीं है और उनकी प्रभावकारिता और सुरक्षा का बड़े पैमाने पर अध्ययन नहीं किया गया है। किसी भी आहार पूरक के साथ प्लेविन कैप्सूल का उपयोग करने से पहले एक स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से परामर्श करने की सिफारिश की जाती है, खासकर यदि आपके पास कोई अंतर्निहित चिकित्सा स्थिति है या अन्य दवाएं ले रहे हैं।